दोस्तो जामून के पत्तों से तो आप सबी वाकिव हैं, यह एक ऐसा फल है जिसके असंख्य उश्दिय फायदे हैं, गर्मी लगने पर जामून खुब खाया जाता है, सेथ के लिए जामून ही नहीं, इसके पत्ते भी फायदे मंद होते हैं, कई गंबीर बिमारियों में जाम जामून की पत्तियों सब्सक्राइब के बारे में बताएंगे, अगर आपको डायबिटिज हैं, तो दो ग्राम जामून की पत्तियों में एक लिटर पानी मिलागर चाय बनाएं और इसको पी लें, यह डायबिटिज में बहुत फायदेमन्द हैं, और अगर आपको की समस्या होने से भी निजात मिल जाती है, जामून की पत्तियां पेचिश का इलाज करने का प्राकर्तिक स्त्रोत हैं, जिसका कोई नकारातम प्रभाव नहीं होता, जामून की पत्तियों के कैंसर रोधी गुन, कैंसर से बचाव कर सकते हैं, यह श्रीर की कोश्काओं के उत गांट के रोप में विक्सित होती है अगर समय रहती से रोका ना जाए तो टूमर कैंसर में बदल सकता है जामून की पत्या टूमर से बचान में उप्योगी है इसमें ऐसे प्राकर्तिक तत्व होते हैं जो बिना किसी साइड इफेक्ट के टूमर को पैदा होने और बढ़ने स रोकते हैं अगर तीन या इससे जादा दिनों तक बुखार रहता है तो यह किसी गंबिर बिमारी या समस्या का संकेत हो सकता है बुखार में आप जामून के पत्तों का उप्योग कर सकते हैं बुखार के पहले दिन से ही आप इसका इस्तिमार करना शुरू कर दें इससे श् स्वस्थ रहने के लिए श्रीर में रक्त प्रवा का बेहतर होना बहुत जरूरी है जामुन की पत्यों से ब्लड सर्कुलेशन को भी बेहतर किया जा सकता है जामुन की पत्यों से रक्त प्रवा बेहतर होता है जिससे हिर्दे ठीक तरह से काम करता है और हिर्दे पूरे श्रीष में अच्छी तरह से खून को पंप करता है जामून की पत्यां किड्निस टोन में बहुत प्रफ़मी हैं दोस्तों 10 से 15 ग्राम जामून की पत्यां ले इसे अच्छी तरह से दो कर इसका जूस बना ले इस जूस में तीन काली मिर्च में लाएं और जाना दिन में दो बार पीएं इससे किड्निस टोन में बहुत राद मिलेगी तो दोस्तों ये थे जामन की पत्यों के फायदे अमीद आपको जानकर ये अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेर जरूर करें ताकि वो भी इसका फायदा उढ़ा सकें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके ल तो जुड़े रेमेडी अपडेट्स के साथ नोशकार धन्यवाद